तो हेलो दोस्तों, अगर आप लोगों का सिबिल स्कोर काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और आपको कहीं से भी ऑनलाइन loan नहीं मिल रहा तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम का होने वाला है। एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको बताऊंगा जिस पर आपको बिना किसी income proof और बिना किसी सिबिल स्कोर के 100% loan यहां पर मिलता है। पूरा प्रोसेस जो है मैं आपको लाइव यहां पर loan अप्लाई करने का दिखाऊंगा। तो आपसे बस एक रिक्वेस्ट है, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। जो भी स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ उन्हें एकदम ध्यान से देखिएगा, फिर वरना बाद में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखिए, सबसे पहले जो है आपको इस एप्लीकेशन को करना होगा प्ले स्टोर से डाउनलोड। उसके बाद आपको इस तरीके की स्क्रीन दिखाई देगी। यहां पर आपको ये रजिस्टर विथ फोन नंबर है, इस ऑप्शन के ऊपर आपको यहां पर सेलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर है दोस्तों, आपको यहां पर अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, तो अपनी मोबाइल डिटेल्स यहां पर आप एंटर कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर OTP receive होगा, तो वो OTP details आप यहां पर एंटर करेंगे। इसके बाद जो है दोस्तों आप डायरेक्टली इस एप्लीकेशन की होम स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे। तो देखिए इस तरीके का आपको इसका होम स्क्रीन का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको loan अप्लाई करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ से ये जो अप्लाई now का बटन दिख रहा है इस ऑप्शन के ऊपर जो है आप सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस एप्लीकेशन पर जो है आपको 40,000 रुपए तक का loan बहुत ही इजीली मिल जाता है, बिना किसी income proof, बिना किसी सैलरी स्लिप और बिना किसी सिबिल स्कोर के, बहुत ही इजीली। तो यहाँ से आप स्टार्ट your loan application के बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर जो है दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को परमिशन देनी होगी आपके फ़ोन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स एक्सेस करने की, SMS details access करने की और लोकेशन परमिशन देनी होगी। तो दोस्तों आपकी जो SMS की हिस्ट्री है उसके बेसिस पर जो है ये आपका फाइनेंशियल डेटा निकालते हैं और फिर डिसाइड किया जाता है कि आपको कितनी लिमिट इस एप्लीकेशन में प्रोवाइड करवाई जाएगी loan की। तो यहाँ से सिंपली आपको अलाउ एक्सेस के बटन के ऊपर क्लिक करना होगा। स्क्रीन के ऊपर जो है दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको अपना कोई एक ID card यहाँ पे देना होगा, आधार कार्ड या वोटर ID में से आप कोई भी एक चीज़ दे सकते हैं। अपनी आधार कार्ड डिटेल सेलेक्ट की है तो दोस्तों मैं भी आपसे यही कहूंगा कि आप अपनी आधार कार्ड डिटेल्स यहां पर दें, क्योंकि आपका जो अप्रूवल है बहुत ही ईजिली हो जाता है आधार कार्ड में। तो नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आधार कार्ड की आपको फोटो क्लिक करनी होगी और अपनी एक यहाँ पर सेल्फी क्लिक करनी होगी। तो आधार कार्ड की मैंने कॉपी जो है अपनी फोटो क्लिक कर दी थी। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने मेरी जो सेल्फी है वो भी यहाँ पे क्लिक की थी। अब नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर जो है दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए आपकी नेम, आपका PAN card number, date of birth, gender और जो आपका एड्रेस वगैरह है वो सारी बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पर एंटर करनी होती है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये loan के टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उन्हें आपको यहाँ पे एग्री करना होगा और कंटिन्यू के ऑप्शन के ऊपर सेलेक्ट करना होगा। स्क्रीन के ऊपर दोस्तों आप अपने जिस बैंक अकाउंट में पैसे चाहते हैं वो आपको डिटेल्स यहाँ पे देनी होगी, आपके बैंक का नाम और बैंक का आपका अकाउंट नंबर। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मल्टीपल यहाँ पर बैंक्स के ऑप्शन है, तो जिस भी बैंक में आप पैसे ट्रांसफर करना चाहते हैं वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद जो है आप नीचे यहाँ पर ये सबमिट का बटन है, इसके ऊपर आप क्लिक कर लेंगे और इंस्टेंटली आपको बता दिया जाएगा कि कितनी लिमिट आपको इस एप्लीकेशन में देखने को मिलेगी। दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हो मुझे 2500 रुपए तक की लिमिट इन्होंने यहाँ पर इजीली प्रोवाइड करवाई है। तो मैं आपको एक बात यहाँ पे बता दूं, जब पहली बार आप इस एप्लीकेशन पर loan के लिए अप्लाई करते हो तो आपको सिर्फ 10,000 तक की लिमिट मिलती है, लेकिन जब आप अपने पहले loan की रीपेमेंट टाइम पर कर दोगे तो इस एप्लीकेशन में जो है आपको ईजिली 40 से लेकर 50,000 रुपये तक की लिमिट बहुत ही ईजिली देखने को मिल जाएगी। इनिशियली जो है आपको सिर्फ 10,000 रुपये की लिमिट मिलेगी, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों मुझे यहाँ पर loan की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर loan लेके दिखाऊंगा। आप देख सकते हैं कि 500 से लेकर के 2,500 तक का loan मैं यहाँ पर ले सकता हूँ। मुझे यहाँ पर कोई loan की नीड नहीं है। तो मेरी रिक्वेस्ट है दोस्तों आपसे, सिर्फ आप लोगों के लिए जो है मैं यहाँ पर ये loan लूँगा। तो आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि फ्यूचर में भी मैं आपके लिए इसी तरीके से loan अप्लाई करने की लाइव वीडियोज़ लेके आता रहूँ। तो अब देखिए दोस्तों, यहाँ से आपको कंटिन्यू के ऑप्शन के ऊपर सेलेक्ट करना होगा। आपको यहाँ पर ड्यूरेशन बतानी होती है। इस एप्लीकेशन में मैक्सिमम आपको 62 डेज़ के लिए loan यहाँ पे मिल जाता है। तो मैं अभी के लिए यहाँ पर 31 डेज सेलेक्ट करूँगा। इसके बाद जो है आप ओवरऑल डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं कि 500 रुपये का अगर मैं यहाँ पे loan लेता हूँ तो मेरे अकाउंट में जो है आप देख सकते हैं डिसबर्समेंट अमाउंट यहाँ लिखा हुआ है 448 रुपीज़ आएंगे और ड्यू डेट पे जो है मुझे 515 रुपये ओवरऑल यहाँ पे पे करने होंगे। व्यू loan डिटेल्स के ऑप्शन के ऊपर जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपको बता देगा कि आपको जो है इसका रीपेमेंट कब करना होगा। तो मुझे यहाँ पर जो है अगले महीने की 26 तारीख को 515 रुपये यहाँ पर हटाने होंगे और मेरे अकाउंट में यहाँ पर 448 रुपीज़ जो है ये लोग जमा करेंगे। अब हम यहाँ से कंटिन्यू के ऑप्शन के ऊपर सेलेक्ट करेंगे। के बाद दोस्तों जो भी बैंक अकाउंट आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया होगा उस अकाउंट में आपके डायरेक्टली पैसे यहाँ पर ट्रांसफर हो जाएंगे। तो पूरा लाइव जो है अभी मैं आपको ये करके दिखाऊंगा। तो यहाँ से सिंपली हम अप्लाई के बटन के ऊपर क्लिक कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी हमें income proof, सैलरी स्लिप या फिर बैंक स्टेटमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ी। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि मेरा अमाउंट जो है सक्सेसफुली यहाँ पे ट्रांसफर हो गया है। तो इस एप्लीकेशन का लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो वहां से जाकर के जो है दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को बहुत ही इजीली डाउनलोड कर सकते हो। अब आप यहाँ पे आप देख सकते हो कि सक्सेसफुली मेरा loan यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। क्योंकि इस एप्लीकेशन पर पहली बार मैंने loan के लिए अप्लाई किया है तो ये यहाँ पर 12 घंटे का टाइम लेते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो है मुझे जितनी उम्मीद है 2 से 3 घंटे में ये अमाउंट जो है मेरे बैंक में बहुत ही ईजिली ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पर व्हाट्सएप अपडेट्स भी ले सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही ये loan अमाउंट मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, इसका स्क्रीनशॉट भी जो है इस वीडियो के थंबनेल में मैं लगा दूंगा। तो I hope आपको इस वीडियो में दी हुई इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे जाने से पहले ज़रूर से लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा।